नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से। तो आज हम बात करने वाले हैं Nissan Magnite के उन वेरिएंट्स के बारे में कि जो कि एक वैल्यू फॉर मनी हो सकते हैं आपके लिए। अगर आप अगर ये Magnite लेने का सोच रहे हैं या फिर आपका एक बजट है कि आप फाइव लैक्स टू सेवन लैक्स के अंदर आप एक SUV लेना चाह रहे थे, तो आज आपका वो सपना ज़रूर पूरा होगा Nissan Magnite के थ्रू। तो आज हम आपको उन्हीं वेरिएंट्स के बारे में बताने वाले हैं अमंग ऑल देम कि कौन सा वेरिएंट आपके लिए एक वैल्यू फॉर मनी हो सकता है या आपके प्राइस ब्रैकेट के अंदर में सूटेबल हो सकता है। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि Nissan Magnite का वो कौन सा वेरिएंट है जो आपको परचेस करना चाहिए, कि आप जो पैसा जिसके लिए दे रहे हैं वो पैसा उस चीज़ के लिए उतना वर्थ रखा था या नहीं। तो वही सारी चीज़ें, सारी स्पेसिफिकेशन से लेके सब चीज़ें हम इस वीडियो में जानेंगे Magnite के बारे में। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए सबसे पहले हम कलर ऑप्शंस की बात कर लें। तो सबसे पहले flare garnet red with onyx black, second है स्टॉर्म वाइट, थर्ड है सैंड स्टोन ब्राउन, then है pearl white with onyx black, blade silver, onyx black, tourmaline brown onyx black, vivid blue with storm white.
तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं निसान की प्राइजेस के बारे में। तो निसान की Magnite हमें 4.99 लाख रुपए से लेकर 9.35 लाख रुपीस एक्स शोरूम दिल्ली तक मिल जाती है। अगर हम इसके वेरिएंट वाइज बात करें तो इसमें हमें 1.0 पेट्रोल इंजन जो कि नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन, इसमें हमें XE मॉडल आता है, XL, XV और XV Premium. तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके XE मॉडल की, तो जिसकी स्टार्टिंग प्राइस है 4.99 lakh rupees ex showroom. इसी के अगर वेरिएंट में अगर हम XL मॉडल की बात करें, इसकी प्राइस है 5.99, XV की अगर हम बात करते हैं तो 6.68 और XV Premium की अगर बात की जाए तो 7.55 lakh rupees ex showroom Delhi. अगर इसके हम 1 लीटर टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन की अगर बात करें तो इसकी वेरिएंट जो स्टार्ट होता है XL वेरिएंट, उसकी प्राइस है 6.99 lakh rupees, XV variant की प्राइस है 7.68 और XV Premium की प्राइस है 8.45 लाख रुपीस। अगर हम इसके अगर ऑटोमेटिक वर्जन की बात करें तो 1 litre turbo charge petrol engine XL variant में हमें 7.89 लाख रुपीस का पड़ता है। अगर इसके XV variant की बात की जाए तो 8.58 और XV Premium की अगर बात करते हैं तो 9.35 lakh rupees ex showroom Delhi की ये प्राइजेस हैं। तो चलिए अब हम इसके बाकी डिटेल्स जान लेते हैं उन वेरिएंट्स के बारे में बात करने से पहले, जैसे कि इसके डायमेंशन और इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं इसके डायमेंशन के बारे में।
अब बात कर लेते हैं हम इसके डायमेंशंस के बारे में। तो इसमें जो लेंथ हमें मिलती है वो है three double nine four M M, width इसमें है one seven five eight M M की, हाइट हमें ऑफर होती है one five seven two M M की, व्हील बेस इसके अंदर में two five double zero M M का देखने को मिलता है। साथ ही इसमें जो ग्राउंड क्लियरेंस हमें प्रोवाइड किया गया वो है two zero five M M का। टर्निंग रेडियस इसमें हमारा फाइव मीटर है। अगर bootspace की बात की जाए तो इसमें थ्री थर्टी सिक्स लीटर का हमें bootspace दिया गया है। साथ ही अगर इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात की जाए तो वो है फोर्टी लीटर्स। तो अगर इस segment में आने वाली बाकी सभी अगर गाड़ियों से कंपैरिजन किया जाए तो Magnite हमारी विड्थ और हाइट में बाकी सभी गाड़ियों के कंपैरिजन में थोड़ी सी शॉर्टर और स्मॉलर दिखाई देती है। व्हील बेस और ग्राउंड क्लियरेंस में इसका बेहतर है, लेकिन अगर इसके bootspace की बात की जाए तो ब्रेजा और अर्बन क्रूज़र को छोड़ के बाकी सभी गाड़ियों से इसका bootspace थोड़ा कम है। अब बात कर लेते हैं Magnite के इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो Magnite के अंदर हमें one litre natural aspirated engine का ऑप्शन दिया गया है। साथ ही इसमें हमें one litre turbo petrol engine है और इसी के साथ में हमें ऑटोमेटिक में वन लीटर टर्बो सीवीटी का ऑप्शन अवेलेबल है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं one litre natural aspirated engine की, जो कि हमें nine hundred ninety nine C C three cylinder petrol engine में मिलता है, जिसमें हमें सेवेंटी वन बी एच पी की पावर प्लस 96 एन एम का टॉर्क मिलता है, जो कि हमें 18.75 किलोमीटर की माइलेज ऑफर करता है। ये फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में हमें दिया गया है। इसके बाद में हम इसके वन लीटर टर्बो इंजन की बात करें तो वो 999 C C three cylinder engine 99 B H P powerful है और 160 एन एम टॉर्क की है, जिसमें हमें 20 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज ऑफर होती है। अब बात कर लेते हैं हम इसके सी वी टी वेरिएंट की, जो कि एक ऑटोमेटिक वेरिएंट है। इसमें हमें 999 सीसी का three cylinder engine 99 B H P की पावर देता है। साथ ही इसमें हमें 152 एन एम का टॉर्क मिलता है, जो कि हमें 17.7 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज ऑफर करता है। ये दोनों ही वेरिएंट के अंदर हमें फाइव स्पीड मैनुअल प्लस हमें सी वी टी ट्रांसमिशन ऑफर किया गया। चलिए हम इसके Tyre size के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें हमें 195 बाई सिक्सटी आर सिक्सटीन इंच के हमें टायर देखने को मिलते हैं। इसके लोअर वेरिएंट्स के अंदर हमें स्टील रिम्स देखने को मिलेगा, साथ ही इसके हायर वेरिएंट्स के अंदर में हमें एलॉय व्हील का ऑप्शन अवेलेबल है। साथ ही इसमें अगर ब्रेक्स फ्रंट में हमें डिस्क और रियर में हमें ड्रम ब्रेक का ऑप्शन दिया गया है। स्टीयरिंग की बात की जाए तो हमें सभी वेरिएंट में इलेक्ट्रिक पावर स्टीयरिंग दिया गया है।
तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं XE variant की कि हमें इसके अंदर में और क्या-क्या चीज़ें ऑफर की गई हैं। तो बेसिक डिटेल्स तो मैंने आपके साथ में शेयर कर दी, अब हम वेरिएंट वाइज बात कर लेते हैं। तो हमें 499 lakh रुपीज़ का ये, जैसा कि मैंने आपको बताया, वेरिएंट पड़ता है। तो अब इसमें हम सबसे पहले बात कर लेते हैं अगर safety features में, तो safety features में बेसिक safety features जैसे कि हमें इसमें दो एयरबैग का ऑप्शन दिया गया, driver plus passenger, A B S, E B D, engine immobiliser, child safety locks, seat belt warning alert system. इसमें हमें सेंटर लॉकिंग की ऑन मिलती है। साथ ही इसमें रेयर पार्किंग सेंसर और रेयर डिफॉगर विथ वॉशर हमें ऑप्शन अवेलेबल है। अगर इसके हम comfort and convenience features की बात करें तो इसमें हमें मैनुअल एसी मिलता है, driver side vanity mirror, two X watt का चार्जिंग सॉकेट, स्टीयरिंग हमें इसमें टिल्ट एडजस्टमेंट का ऑप्शन दिया गया है। साथ ही इसमें हमें पावर विंडोज़ दोनों मिलते हैंगे। अगर इसके हेडलाइट्स की बात करें और टेल लैम्प्स की तो दोनों ही में हमें हेलोजन मिलता है। साथ ही इसमें ओ आर बी एम्स हमें इंटरनली एडजस्टेबल मिलते हैं, रिमोट ट्रंक ओपनर का ऑप्शन है, front arm rest, front cup holders और दोनों ही डोर्स के अंदर हमें वन लीटर वाटर होल्डर का ऑप्शन अवेलेबल है। अगर हम इसके इंफोटेनमेंट और इंस्ट्रूमेंट की बात करें तो इसमें हमें एनालॉग प्लस डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, जिसमें हमें 3.5 इंच की एलईडी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में दी गई है, जिसके अंदर हमें एवरेज फ्यूल, एवरेज स्पीड, साथ में distance to empty, gear shift indicator, door hazard light warning, digital clock जैसे फंक्शन देखने को मिलते हैं। इसी के साथ हमें एनालॉग टेकोमीटर का ऑप्शन भी अवेलेबल है। अब अगर इसके कुछ styling features की बात कर ली जाए तो इसमें हमें सिल्वर फिनिश गियर नॉब देखने को मिलता है। इसी के साथ black inside door handles, body coloured bumpers, sporty roof rails दी गई है जो कि प्रैक्टिकल है, जिसमें हम 50 केजी तक का वेट होल्ड कर सकते हैं या आप लेके कैरी कर सकते हैं। साथ ही body colour door handles, rear spoiler with LED mounted stop lamp, black cladding wheel arch plus front fender. तो ये सारे features के साथ में हमें XE variant अवेलेबल है। और हमारे रिकमेंडेशन के हिसाब से अगर आपको अगर कोई Magnite का अगर एटलीस्ट कोई वेरिएंट खरीदना चाहिए तो आपको XE variant की तरफ 100% चले जाना चाहिए, क्योंकि ये जिस प्राइस ब्रैकेट के अंदर में सारी चीज़ें इसके अंदर ऑफर की गई हैं, इस segment का इस समय कोई सी भी हैचबैक्स के अंदर भी इस प्राइस रेंज के अंदर में ये सारे features अवेलेबल नहीं है। तो अगर आप Magnite का कोई सा भी वेरिएंट अगर ख़रीदना चाहते हो और आप बिल्कुल कम बजट है आपका, आप तो आप XE variant की तरफ आँख बंद करके जा सकते हैं। अगर इसके ऊपर वाले वेरिएंट की अगर हम बात करें XL वेरिएंट की, तो वो इससे एक लाख रुपए ऊपर इसकी प्राइस रेंज आती है। अगर उसमें हमें देखें कि इन सारे features के अलावा और क्या क्या चीज़ अगर ऑफर की जाती है तो हमें इसमें फ्रंट स्पीकर्स, साथ में हमें इसमें रेयर स्पीकर्स, तो टोटल नंबर ऑफ़ स्पीकर्स हमें इसमें फोर अवेलेबल हैं। साथ ही इसमें हमें ऑडियो कंट्रोल्स मिल जाते हैं स्टीयरिंग पे। इसी के साथ हमें सेंट्रल लॉकिंग मिल जाती है, टर्न इंडिकेटर्स ORVMs पे हमें अवेलेबल है। इसी के साथ में म्यूजिक सिस्टम में हमें काफ़ी सारी कनेक्टिविटीज़ मिलती है, जैसे कि एफ एम, यू एस बी, साथ ही इसमें हमें फ्रंट यू एस बी चार्जर का ऑप्शन भी दिया गया है। साथ ही साथ अगर हम इसके टर्बो वेरिएंट की अगर बात करें तो XL turbo variant में हमें इस XL one litre petrol engine के अगर अलावा अगर क्या क्या मिलता है तो वो है हमारा रिमोट ऑपरेटेड फ्यूल टैंक, साथ ही safety में हमें E S P, electronic stability program, साथ ही इसमें ट्रैक्शन कंट्रोल और एडिशनल features अगर इंफोटेनमेंट में देखा जाए तो हमें टू ट्विटर्स का एक्स्ट्रा एडिशनल ऑप्शन दिया गया है। ये सारे features हमें एक लाख रुपए प्राइस XE variant से ऊपर देने के बाद में दिए गए हैं। तो हमारे रिकमेंडेशन के हिसाब से आपको XL वेरिएंट की तरफ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ वन लीटर पेट्रोल इंजन की हम बात कर रहे थे। अगर आपको इसका कोई वेरिएंट लेना है तो मैं आपको आगे बताऊंगा कि वो दूसरा वेरिएंट कौन सा है कि जो आप कंसिडर कर सकते हैं। तो चलिए हम इसके अब नेक्स्ट वेरिएंट की बात कर लेते हैं, XV variant की। XV variant में अगर हम सबसे पहले अगर safety में बात करें तो हमें brake assist, ISOFIX, child safety, इसी के साथ हमें कीलेस एंट्री का ऑप्शन हैगा। साथ ही हमें hill hold, traction control, speed sensing, door lights, साथ ही इसमें हमें फॉगलेस एलईडी ऑफर किए जाते हैं, day and night rear view mirror, anti theft जैसे हमें काफ़ी सारे safety features अवेलेबल कराए गए हैं। इसी के साथ अगर उस comfort की अगर हम बात करें तो हमें इसमें 360 डिग्री रिवर्स पार्किंग कैमरा मिलता है। हालांकि उसकी quality not up to the mark है, पर इस segment में आने वाली ऐसी कोई सी भी गाड़ी नहीं है जिसके अंदर में हमें 360 डिग्री कैमरा अवेलेबल कराया गया हो। तो ये निसान ने यह बहुत अच्छी कोशिश की गई है और इस प्राइस ब्रैकेट में हम इससे ज़्यादा और एक्सपेक्ट भी क्या कर सकते हैं। इसी के साथ में अगर हमें फ्रंट में हेलोजन और टेल के अंदर हमें एलईडी टेल लैम्प देखने का भी ऑप्शन अवेलेबल है। इसी के साथ हमें इंटरनली एडजस्टेबल ORVMs मिलते हैं जो कि इलेक्ट्रिकली हैं। इसी के साथ हमें रेयर में आर्मरेस्ट भी देखने को मिलता है। सिक्सटी फोर्टी हमें स्प्लिट का सीटिंग का ऑप्शन है, क्लूब
ग्लव बॉक्स हमें लैंप में इसमें मिलता है, ट्रंक लाइट्स हमें इसके अंदर दी गई है। तो ये कुछ ऐसे comfort एंड कन्वीनियंस के फीचर हैं कि जो कि हमें इसमें देखने को मिलते हैं। इसी के साथ अगर हम इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो इसमें हमें पूरा instrument cluster total T F T seven inch का हमें डिजिटल क्लस्टर देखने को मिलेगा। साथ ही इसमें अगर और कुछ ऐसे features की बात की जाए कि जो कि अगर उसके अलावा दिया तो हमें स्टार्ट स्टॉप बटन, जैसे कि मैं आपको पहले भी डिस्कस बता चुका हूँ, voice command, Android Auto, Apple CarPlay के साथ में हमें कनेक्टिविटी के इसमें ऑप्शन मिले हैं। इसी के साथ हमें टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम दिया गया है, सिक्स स्पीकर्स इसमें हमें देखने को मिलते हैं। इसी के साथ हमें लगेज हुक और ऐसे कुछ बेसिक features हमें एक्स्ट्रा दिए गए हैं। अगर हम इसके अगर एक टेक पैक की बात करें कि जो कि आपको XV वेरिएंट से मिलना चालू हो जाता है, जिसमें आपको approximately thirty eight thousand rupees pay करना पड़ते हैं। उसके अंदर आप काफ़ी सारे features एड ऑन होते हैं, जैसे कि आपको इसमें wireless charging, air purifier, puddle lamps, ambient lighting, आपकी स्क्लिप प्लेट्स और प्रीमियम जे बी एल के सिक्स स्पीकर आप इसमें लगवा सकते हैं। तो ये कुछ आपको एक्स्ट्रा पे करने के बाद में आप इसको आप एड ऑन करवा सकते हैं, जिससे कि आपकी गाड़ी यही वाले वेरिएंट में काफ़ी प्रीमियम हो जाती है। ये XV वेरिएंट मैंने एक्चुअली XV और XV turbo दोनों वेरिएंट को कंपेयर करके आपको बताया, क्योंकि अगर मैं अलग-अलग आपको एक्सप्लेन करने जाता तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता। इसी के साथ अगर इसमें CVT में बात की जाए तो आपको क्रोम हैंडल्स और ऐसे कुछ ऑप्शंस और एड ऑन हो जाते हैं आपके टर्बो CVT वेरिएंट के अंदर। तो हमारी रिकमेंडेशन के हिसाब से अगर आपको अगर Nissan Magnite का कोई वेरिएंट खरीदना चाहिए तो या तो आप इसका XE वेरिएंट ले सकते हैं, जो कि इसका स्टार्टिंग base मॉडल है या स्टार्टिंग वेरिएंट है, आप उसको कंसिडर कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि अगर आप इसका कोई फ्यूचर लोडेड अगर पूरा अगर आप ऐसा कोई वेरिएंट लेना चाहते हैं तो आपको XV turbo charge one litre petrol engine वाला वेरिएंट खरीदना चाहिए, क्योंकि ये वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट हैगा हमारे हिसाब से। और उसका रीज़न ये है कि अगर वन लीटर पेट्रोल में अगर आप जाते हैं तो वो आप इतना पैसा देने के बाद आपको कहीं ना कहीं वो गाड़ी एक अंडर पावर फील होगी। तो आपके लिए अगर आप कोई वेरिएंट लेना चाहते हैं तो आप इसमें one litre turbo petrol engine के साथ जाइए, जिसमें आपको एक अच्छा खासा पावर प्लस फ्यूल एफिशिएंसी भी देखने को मिलती है और साथ ही आपको सारे बेसिक features से लेके आपको हर आपके comfort तक के आपको बढ़िया फीचर्स इसके अंदर प्रोवाइड कराए गए हैं इस प्राइस ब्रैकेट के अंदर। तो हमारे रिकमेंडेशन के हिसाब से XE और XV turbo one litre petrol engine वाला दोनों ही एक ऐसे वेरिएंट हैं जो कि एक वैल्यू फॉर मनी है। अगर आप Nissan Magnite को कंसिडर कर रहे हैं, आपके बकेट में शामिल कर रहे हैं, तो आप इन दोनों वेरिएंट में से कोई सा भी एक वेरिएंट आपके अकॉर्डिंगली आपके प्राइस बजट के हिसाब से आप इसमें कंसिडर कर सकते हैं। और इसके बाकी जो वेरिएंट के बारे में अगर आप और डिटेल में अगर जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताएं, ताकि हम उन पर फिर हर वेरिएंट वाइज एक सेपरेट वीडियो आपके लिए हम ज़रूर लेके आएंगे। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी और आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रही होगी। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई है, आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमें वीडियो को लाइक करें, और अगर आप कोई सजेशन देना चाहते हैं या कुछ और आप हमारे इम्प्रूवमेंट देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करके भी आप गाइड कर सकते हैं। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। जल्द मिलेंगे फिर और किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई गाड़ी के साथ में। टिल then आप लोग अपना ध्यान रखिएगा, स्टे सेफ। नमस्कार, जय हिंद।